हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज मैं लाई हूँ आपके लिए dhaba style special paneer ki sabji, जो मेरी इनोवेशन है। तो क्या आपका भी मन कर रहा है ना इसको देख के बनाने का कि हाँ हमें भी बनानी चाहिए? तो चलिए दोस्तों, जल्दी से कर लीजिए इस चैनल को सब्सक्राइब और बराबर में आई bell button को प्रेस कर दीजिए, ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दीजिए, ताकि जब भी मैं इतनी स्वादिष्ट recipes अपलोड करूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाए। सो दोस्तों, अरोमा फ्रॉम Renu's किचन में आपका स्वागत है। चलिए देखते हैं इस सब्ज़ी को बनाने के लिए हमें क्या करना होगा। यहाँ हमने एक पैन को गरम कर लिया है, इसमें हम थोड़ा सा ऑयल गरम करेंगे। जैसे ही ऑयल गरम होगा, वन टीस्पून जीरा ऐड करेंगे इसमें। जैसे ही जीरा क्रैकल होगा, अब इसमें हम दो प्याज को चॉप करके लेंगे। महीन चॉप किया है मैंने, इसको इस तरह से इसमें ऐड करना है। अब इस प्याज को भी हमें अच्छी तरह भून लेना है। प्याज को अच्छे से भूनने में हमें लगभग तीन मिनट लगेंगे, क्योंकि हमें अच्छा सुनहरा प्याज भूनना है। तो तीन मिनट तक इसको हमें ऐसे भूनते रहना है। आप देख सकते हैं प्याज कितने अच्छे से भुन गया है। अब मसाले ऐड कर रहे हैं। वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून लेंगे देगी मिर्च एंड हाफ टी स्पून लेंगे इसमें हम गरम मसाला। इनको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे। अब इन मसालों को प्याज के साथ हमें धीमी धीमी आंच पर भून लेना है। You know दोस्तों, धीमी धीमी आंच पर जब खाना बनाते हैं ना, उसका स्वाद ही अलग होता है। तो चलिए, भुन गए हैं मसाले और अब इसमें ऐड करेंगे टमाटो प्यूरे। ये होममेड टमाटो प्यूरी है, हमेशा हमारे किचन में, हमारे फ्रिज में तैयार होना चाहिए। इससे क्या फ़ायदा होता है, हमारी सब्जियां झटपट बन जाती हैं, किचन में Cooking टाइम हमारा कम हो जाता है और I think कि स्वाद भी ज़्यादा बढ़िया आता है। तो आप भी इसको ऐसे ही फ्रिज में बना के हमेशा रेडी रखें। बहुत इजी है इसको बनाना। चलिए अब इसमें ऐड कर रहे हैं कर्ड। टू टीस्पून हमने फुल भर के यहाँ कर्ड लिया है। अब इस कर्ड को भी टमाटो प्यूरी के साथ में अच्छे से मिक्स करना है और इसको लगातार चलाते हुए भून लेना है। दही डालने के बाद तब तक लगातार चलाएं जब तक कि आपकी ग्रेवी में उबाल आए। देखिए ये अच्छे से पक गई है। अब इसमें one teaspoon tomato ketchup add कर रहे हैं। ये थोड़ा सा स्वाद भी बढ़ाएगी और थोड़ा सा कलर भी इसका आ, और इन्हेंस करेगी। तो हमें कलर भी इसका इन्हेंस करना है एंड टेस्ट भी। अब इसमें क्या है, मेरे पास रखी हैं कुछ कटी हुई शिमला मिर्चें, जैसे लाल शिमला मिर्च है, हरी शिमला मिर्च है और पीली शिमला मिर्च है। तो मैंने लगभग यहाँ वन वन टेबल स्पून तीनों मिर्चों को लिया है। आप चाहें तो खाली हरी भी डाल सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है। मेरे पास रखी हुई थी, मैंने इसे तीनों यूज़ कर ली हैं।
अब ये है हमारा मैगी मसाला। लगभग यहाँ पर दो पाउच में यूज़ कर रही हूँ इसके। और इस मसाले के साथ भी हमें इसको अच्छी तरह भून लेना है। अब इसमें थोड़ा सा मैंने पानी ऐड किया है, लगभग आधा ग्लास पानी ऐड किया है ग्रेवी की कंसिस्टेंसी को ठीक करने के लिए। अब इसमें पानी डालने के बाद इसमें उबाल लगाएंगे हम। ज़्यादा पतला इस ग्रेवी को हमें नहीं बनाना है। अब क्या डलेगा? मेरा फेवरेट कसूरी मेथी। जी, ये भी मैंने वन टीस्पून ली है, इसको अच्छे से क्रश करके डाल दिया है। कसूरी मेथी भी इसमें मिक्स हो गई है। अब हमारी इसमें जो शिमला मिर्च थी वो भी पक गई हैं, कसूरी मेथी भी मिक्स हो गई है। थोड़ा सा लिटिल बिट पानी और मिलाया है, मुझे थोड़ा सा थिक लग रही थी। अब क्या किया है हमने यहाँ Paneer को लेंथ वाइज काटा है। ये 300 ग्राम Paneer है, इसको मैंने लेंथ वाइज काटा है। अब इसको मैं इसमें मिला दूंगी। आप चाहे इसको किसी भी शेप में काट लीजिए, मुझे लेंथ वाइज ये अच्छा लगा तो मैंने इसी शेप में काट लिया। ये चीज़ें कोई ऐसा नहीं है कि इनका कोई पर्टिकुलर साइज़ होता है, ये आप अपने टेस्ट के अनुसार अपनी जो सुविधा लगे वैसे कर लीजिए। अब यहाँ हमने थोड़ा बटर इसमें ऐड किया है, बटर से थोड़ा टेस्ट और इन्हेंस होता है, तो हल्के हाथ से इस बटर को भी इसमें हम मिक्स कर देंगे। ज़्यादा हार्डली इसको नहीं चलाना है, नहीं तो Paneer सारा टूट जाएगा। ओके एंड uh, अब इसको कवर करेंगे और बिल्कुल स्लो फ्लेम पे तीन मिनट के लिए कुक करेंगे। सिर्फ तीन मिनट। तीन मिनट हो चुकी हैं। वाह, क्या कलर आया है। इसको आप रोटी के साथ खाओ, पराठे के साथ खाओ, नान के साथ खाओ या पूड़ी के साथ खाओ, सभी के साथ बहुत अच्छा इसका टेस्ट आता है। और ये स्पेशली मेरी इनोवेशन है, तो प्लीज़ आप भी इसको ट्राई करें, बनाएं और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं आपको मेरी बनाई हुई ये सब्ज़ी कैसी लगी। सो दोस्तों, आज मैंने आपको बनाकर दिखाई Paneer की एक स्पेशल सब्ज़ी, तो आप भी बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। आज की वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगी एक और रेसिपी के साथ। तब तक के लिए सायोनारा।